अच्छी लड़किया खुद तूट जाती हैं, पर अपने माबाप का मान नहीं तूटने देती हैं, कभी भी कुछ भी हो जाए, पर माबाप का मान नहीं तूटने देती, कड़वा है मगर सच है, हमारे भारत में बहुत सी साधियां इस देर निभाई जा रही है, कि अगर हम अलग हो गए तो हमारे बच्चे के भविष्य का क्या होगा बहु पर आरोप लगता है वह घर की हर बात अपने माई के वालों को बताती है तो क्या आपने यह सोचा कि सास घर की हर बात अपने विबाहित बेटी को नहीं बताती है इस्त्री सबको पसंद है पर उसकी स्वतंत्रता किसी को नहीं पसंद है बात कड़वी है मगर सच पता है पतनी पती से लंबाई में छोटी क्यों होती है क्योंकि पती जब उसको गले लगाए तो पतनी उसके दिल की धड़कन को सुन सके कई लोग बात कर रहे थे बात चल रही थी कि सरीफ औरत घर में रहती है मैंने कहा सरीफ औरत सरीफ ही रहती है चाहे वो घर में रहे या बाहर रहे कहीं भी रहे आवरत रिष्ट निभाने के लिए अपना माय का तक भूल जाती है इसलिए नहीं कि वह सशुराल वालों से डरती है बलकि इसलिए सब सह जाती है ताकि माय के वालों आप माबाप पे कोई उंगली न उठाए रूपिया रखना है तो बैंक आउफ वाइफ के पास रखे थोड़ा कम होकर मिलेगा पर मुश्किल समय में आपको लोन जरूर मिलेगा सशुराल वालों में लाख बुराई हो अगर हम सफर अच्छा है तो सशुराल कितना भी बुरा क्यों न हो कोई फर्ग नहीं पड़ता है